आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो बसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now हाई friends हमारा question है the price of sugar goes up by 20% by how much percent must the housewife reduce her consumption so that the expenditure does not increase यानि कि ये कहा गया है कि sugar का price जो है वो 20% कम हो गया है तो एक housewife को अपने sugar के इस्तमाल में कितनी कमी लानी चाहिए कि उसके जो खर्चे हैं वो बड़ाबर हैं कुछ ज़्यादा ना पढ़े expenditure does not increase तो उसके अपने sugar usage में कितनी कमी लानी चाहिए कितनी percent की कमी लानी चाहिए वो हमें निकालना है ओके फुलेट सब्सक्राइब कर लो कि हमारे शुगर का जो प्राइस था वो 100 था और उस पर 20% का increase हो गया है फुलेट प्रैप टी ओर उरिजनल एज हमें प्रैप सुगर दोस्गर कितनी कितनी लानिर भी ऑस दीन वप्रेष्ट प्राइस 100 था ध кажशिक स्थान्रू ऑस्देट साछिक टी ऑ्र नৌर प्रवां फ्रिस्टर प्राइस अपर्डेश 100 into 100 this got cancelled we got 120 ≥ तो increase करने के बाद वो शोकर का price हो गया ≥42 अब 120 हीक पर तुम्हें कितना reduction करना चाहिए that isto pac सी 100 का हो जाए तो उसका रराद से 20 so reduction on ≥120 should not be ≥20 यानि के ≥20 पे ≥20 का reduction होना चाहिए so on rupee 1 it should be 20 upon 120 so on rupee 100 it should be 20 upon 120 into 100 तो इसकी क्या value आजाएगी चले solve करते है 00 cancel then it is 1 upon 6 so it is 100 by 6 100 by 6 is 50 by 3 और it is 16.66% this is your final answer thank you classics to 12 से लेके need IIT जे ही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 सुपर